नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका studyforcivilservices में BPSC 66 के लिए और प्लस बिहार एसआई एग्जाम के लिए जो DAY WISE सीरीज चालू की है। आज हम लोग देखेंगे बिहार का फॉरेस्ट वाला पूरा डेटा, बिहार isfr 2019 की रिपोर्ट का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डेटा है वो सारा इस वीडियो में बताया जाएगा। ऑल द बेस्ट है, जय हिंद। free TELEGRAM जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पे लगातार पिक्स दी जा रही हैं और DAY WISE वाली playlist बना दी गई, जो लोग 66th PT की तैयारी कर रहे हैं इसको जरूर फॉलो करिए।
फॉरेस्ट रिलेटेड डेटा ये, ठीक है, पूरा मैंने यहाँ पे दिया हुआ है डायग्राम के साथ, हिंदी इंग्लिश में सब में लिखा हुआ है। पहले मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट डेटा बता देता हूँ आपको, फिर जो है यहाँ पे कुछ डायग्राम्स बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहली बात तो बिहार से रिलेटेड दो तीन फैक्ट हैं। बिहार पॉपुलेशन एंड जनसंख्या में तीसरे नंबर पे है, ठीक है। पहले दो नंबर पे कौन है जल्दी से आप बताइए, इतना आपको पता होना चाहिए। तेरहवें नंबर पे है इस समय बिहार एरिया वाइज यानी कि क्षेत्रफल वाइज, ठीक है। बिहार का क्षेत्रफल एग्जैक्ट जो है एब्सोल्यूट एरिया में कितना है, चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर का है, जो कि भारत के एरिया का 2.86% है, ध्यान रखिएगा ये, ठीक है। बिहार में अगर लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड एक्सटेंट देखेंगे, लैटिट्यूड मतलब होता है अक्षांश, लॉन्गिट्यूड मतलब देशांतर। तो अक्षांश का जो है कितना, कहां से कहां तक है, 24 डिग्री 16, अ, मिनट नॉर्थ से लेकर 27 डिग्री 45 मिनट नॉर्थ तक। और लॉन्गिट्यूड में देखेंगे तो 83 डिग्री, अ, 16 मिनट ईस्ट से लेकर 88 डिग्री 30 मिनट ईस्ट तक है ये, ठीक है। बिहार, ये बाकी मैं मैप भी दिखाऊंगा, अभी टेंशन मत लीजिए, मैंने लिख दिया है यहाँ पे शॉर्ट में। अब बिहार को अगर आप ओवरऑल कंसीडर करें तो बिहार के नॉर्थ में इंटरनेशनल बाउंड्री बनाता है ये नेपाल के साथ, वेस्ट में है इसके यूपी, साउथ में है झारखंड और ईस्ट में है वेस्ट बंगाल, ठीक है। बिहार में इस समय टोटल 38 डिस्ट्रिक्ट है, 38 जिले हैं, कोई भी हिल या ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट नहीं है, ध्यान रखिएगा, ये कोई स्टेटमेंट आ सकता है इससे। गंगा यहाँ की जो है मेन नदी है, अगर आप देखेंगे तो पूरे बिहार में लगभग ये फ्लो करती है, वेस्ट टू ईस्ट बहती है। मेन मेन ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी है, सोन, गंडक, फाल्गु, प्लस ये मैंने एक डायग्राम बनाया हुआ है, इसमें देख लीजिए, सारे जगह से रेफरेंस लेके बनाया। देखिए ये है मेन नदी गंगा, ठीक है, ये, ये जो है ये वाली गंगा है ये पूरी, और इसमें ये वाली है सोन, तो ये ट्रिब्यूटरी हो गई, ये पुनपुन हो गई, ये फाल्गु हो गई, ठीक है। और नीचे एक ये ददुआ हो गई, बदुआ हो गई, ठीक है, बदुआ, ठीक। उसके बाद ये आप और देखेंगे अगर ध्यान से इसको, तो ये जो है ये गंडक है, इधर से ये गंडक आ रही है, ये घाघरा है एकदम जो है जस्ट बॉर्डर पे। उसके बाद ये बूढ़ी गंडक, ये जो है बागमती से मिलके ये यहाँ पे करती है, ये गंगा से मिलती है। करचा नदी है कोसी से मिलती है, और फिर ये घुघरी करके गंगा में मिल जाती है। तो ये कुछ कुछ नदियां हैं, आपसे पूछा जा सकता है ये, जो कि बिहार मतलब जो गंगा नदी की सहायक नदियां हैं जो बिहार में, वो वाली मैंने बताई है। एनुअल रेनफॉल कितना है, 1000 से लेके 2000 एम एम तक है। एवरेज टेम्परेचर है 20 डिग्री से लेकर 28 डिग्री। बिहार की ग्रामीण आबादी इस समय कितनी है, 88.71%, मतलब टोटल जितनी आबादी रहती है बिहार में करीबन 89% तो ग्रामीण एरिया, ग्रामीण आबादी है ये, ठीक है। और शहरी आबादी कितनी है, 11.29%। अच्छा, आप जल्दी से कमेंट करके बताइए पूरे देश में सबसे ज्यादा शहरी आबादी परसेंटेज वाइज किस स्टेट की है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। और सबसे ज्यादा रूरल यानी कि ग्रामीण आबादी परसेंटेज वाइज किस स्टेट की है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। कई बार हम लोग बता चुके हैं ये। ट्राइबल जो यहाँ की पॉपुलेशन है 1.28% है। बिहार की जनसंख्या इस समय करीबन 10.41 करोड़ है।
जनसंख्या घनत्व है 1106 स्क्वायर, मतलब एक स्क्वायर किलोमीटर एरिया में 1106 लोग रहते हैं। अच्छा ये बताइए जल्दी से कि पूरे इंडिया में सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व किस स्टेट का है, जल्दी से बताइए, ठीक है। फिर उसके बाद ट्वेंटी लाइव स्टॉक सेंसस के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो बिहार की लाइव स्टॉक पॉपुलेशन इस समय कितनी है, 36.5 मिलियन, ठीक है, यानी कि कितना हो गया ये, करीबन साढ़े तीन करोड़ हो गई, तीन दशमलव छह पांच करोड़ हो गई लाइव स्टॉक पॉपुलेशन। ये पहले 32.9 मिलियन थी 19 सेंसस के हिसाब से, 19 लाइव स्टॉक सेंसस के हिसाब से। बिहार वैसे एक फॉरेस्ट डेफिशिएंट स्टेट है। बिहार में साल फॉरेस्ट पाया जाता है, ठीक है, सल वन पाया जाता है कहाँ कहाँ पे, वेस्ट चंपारण जो है तेराई रीजन में, नॉर्थ में कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, गया, जमुई, मुंगेर और जो है बांका डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट में मॉइस्ट डेसिडुअस सल फॉरेस्ट पाए जाते हैं और साउथ वाले में ड्राई डेसिडुअस सल फॉरेस्ट पाए जाते हैं, ठीक है। एक चैंपियन एंड सेट क्लासिफिकेशन है, उसके हिसाब से बिहार के तेरह डिफरेंट फॉरेस्ट टाइप है, ये याद रखिएगा। ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि कितने डिफरेंट टाइप हैं, तो तेरह है। ज्यादातर जो नेचुरल फॉरेस्ट है बिहार का वो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट नोटिफाई किया गया है। अच्छा, बिहार में कुछ इन्वायरमेंट नंबर देख लेते हैं। बिहार में एक नेशनल पार्क है, वाल्मीकि नेशनल पार्क, जो कि वेस्ट चंपारण में है और यही टाइगर रिजर्व भी है। तो बिहार में एक टाइगर रिजर्व है, एक नेशनल पार्क है, बारह वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोई रामसर साइट नहीं है, कोई बायोस्फीयर साइट नहीं है, कोई कम्युनिटी और कंजर्वेशन रिजर्व नहीं है। सब चेक करके अपडेट करके मैं बता रहा हूं। जल्दी से बताइए कमेंट करके सबसे ज्यादा रामसर साइट किस स्टेट में है। बारह जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है बिहार में कहाँ कहाँ पे है, सबसे छोटी है वैशाली में, जिसका नाम है बरेला झील सलीम अली। फिर ये एक भीमबंद है, ये मुंगेर में है, और सबसे पहली जो बनी थी गौतम बुद्ध गया में है ये, ठीक है। कैमूर में जो है रोहतास में, कंवर झील बर्ड सेंचुरी बेगूसराय में है। फिर ये जो कुशेश्वर अस्थानी अस्थान बर्ड सेंचुरी है दरभंगा में है, नकटी डैम बर्ड सेंचुरी ये जमुई में है, ठीक है। और इसमें अगर आप देखेंगे और आगे तो ये विक्रमशिला गैंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी ये है आपकी भागलपुर में है। सबसे बड़ी जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है बिहार की वो है वाल्मीकि वन्य प्राणी सेंचुरी वेस्ट चंपारण में है। पंत वन्य प्राणी सेंचुरी है नालंदा में, इसको राजगीर भी बोलते हैं, ठीक है। उदयपुर वन्य प्राणी सेंचुरी वेस्ट चंपारण में है। नागी डैम बर्ड सेंचुरी ये जमुई में है, ठीक। फिर बिहार में total wild life sanctuary sorry total world heritage sites कितनी है, दो है सिर्फ, ठीक है। ये कौन कौन सी, यानी कि विश्व धरोहर स्थल दो है, एक है महाबोधि टेम्पल कॉम्प्लेक्स बोध गया में और एक आर्कियोलॉजिकल साइट ऑफ नालंदा महाविहार, ये नालंदा में है ये बिहार में, ठीक है। प्रोटेक्टेड एरिया ऑफ नेटवर्क अगर आप देखेंगे बिहार में एक नेशनल पार्क बारह वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के साथ तीन दशमलव चार चार परसेंट जो टोटल एरिया है बिहार का उसका ये प्रोटेक्टेड एरिया में है। ये एक forest cover का मैंने पिक दी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बस यही याद रखनी है फाइनली, ठीक है। देखिए forest cover को बोलते हैं वन वनावरण, ट्री कवर को वृक्षावरण, स्क्रब को झाड़ियां, ये तीन का डेटा है यहाँ पे। 2017 में forest cover का एरिया था सात हजार दो सौ निन्यानवे किलोमीटर स्क्वायर, इस समय हो गया सात हजार तीन सौ छह स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो ये टोटल फॉरेस्ट का यानी कि वनावरण का जो एरिया है वो टोटल बिहार के एरिया का सात दशमलव सात छह प्रतिशत है और ये पहले से करीबन सात किलोमीटर स्क्वायर बढ़ा है, six point nine nine square kilometre बढ़ा है। ट्री कवर की बात करें वृक्षावरण की, पहले 2209 स्क्वायर किलोमीटर था 2017 की रिपोर्ट के हिसाब से, अब हो गया है 2003 स्क्वायर किलोमीटर और ये 206 स्क्वायर किलोमीटर घटा है। अगर टोटल जो है ट्री वृक्षावरण देखा जाएगा बिहार के एरिया का कितना है तो ये 2.12 परसेंट है, यानी कि दो दशमलव एक दो प्रतिशत है टोटल बिहार के एरिया का। स्क्रब इस समय 250 स्क्वायर किलोमीटर है, पहले थी 228 स्क्वायर किलोमीटर यानी कि झाड़ियाँ। इस समय बिहार के एरिया का कितना है, पॉइंट टू सेवन परसेंट है और पहले से ये इक्कीस दशमलव आठ आठ किलोमीटर स्क्वायर बढ़ा है। अब इसमें कुछ फिगर और मैंने लिए हैं यहाँ पे, मुझे लग रहे थे इंपॉर्टेंट तो ये मैंने आपको दे दिए। ये देखिए ये बिहार का मैप है, उसके देखिए नॉर्थ में नेपाल है, वेस्ट में यूपी है, साउथ में झारखंड है और आपका ईस्ट में वेस्ट बंगाल है। ये अड़तीस डिस्ट्रिक्ट हैं, आप देख सकते हैं, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, ये बुक्सर, ये पूरा आप देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। इसमें से सबसे ज्यादा जो वेरी डेंस फॉरेस्ट कहाँ कहाँ पे है, मुंगेर उंगेर के आसपास है, मुंगेर लखीसराय के आसपास। थोड़े मॉडरेटली डेंस है, ये कहाँ पे है, ये भभुआ में है, थोड़े थोड़े गया में है, नवादा में है, जमुई में है, इस जगह पे है, ठीक। फिर देखिए ये forest cover जो टोटल है बिहार का, इसका पूरा डेटा यहाँ पे दिया गया है। देखिए forest cover टोटल कितना है, सात दशमलव सात छह प्रतिशत है बिहार के एरिया का, सात हजार तीन सौ छह स्क्वायर किलोमीटर है। सबसे ज्यादा जो forest cover है वो ओपन forest cover है, ठीक है। ओपन forest cover है तीन हजार छह सौ बानवे स्क्वायर किलोमीटर एरिया, और फिर उसके बाद मॉडरेटली डेंस है, फिर वेरी डेंस है। वेरी डेंस हमेशा कमी पाया जाता है ज्यादातर में। ये झाड़ियां कितनी, 250 स्क्वायर किलोमीटर की, ये एरिया का जो लिखा हुआ है। ये इसका जो है पाई चार्ट बना हुआ है, आप देख सकते हैं। ये टोटल जो है नॉन फॉरेस्ट एरिया है पूरा, ये ये वाला कितना है, करीबन बानवे परसेंट है, और करीबन seven point seven six percent जो बिहार का एरिया है वो वन में है, ठीक है। इसके बाद ये डिस्ट्रिक्ट वाइज अगर आप देखेंगे, डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट वाइज क्या है, सबसे ज्यादा बढ़ा कहाँ पे है, बांका डिस्ट्रिक्ट में है, बीस दशमलव सात तीन किलोमीटर स्क्वायर बढ़ा है ये। और अगर आप देखेंगे ये अड़तीस यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है टोटल। सबसे ज्यादा जो 2017 के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, 2017 का कंपैरिजन 2019 के हिसाब से बता रहा हूँ, तो सबसे ज्यादा घटा कहाँ पे, रोहतास में है, तैंतीस दशमलव सात सात किलोमीटर स्क्वायर एरिया घटा है। ये बिहार का टोटल एरिया है चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर। देखिए ये ज्योग्राफिकल एरिया है, वेरी डेंस फॉरेस्ट कितना है, तीन सौ तीन स्क्वायर किलोमीटर, मॉडरेटली डेंस है तीन सौ तीन हजार दो सौ अस्सी, ओपन फॉरेस्ट है तीन हजार छह सौ बानवे। टोटल कितना फॉरेस्ट है बिहार का, सात हजार तीन सौ छह स्क्वायर किलोमीटर एरिया, जो कि टोटल एरिया का सेवन पॉइंट सेवन सिक्स यहाँ पे प्रतिशत है बिहार के एरिया का। पहले से सात किलोमीटर स्क्वायर बढ़ा है और झाड़ियां कितनी है, दो सौ पचास स्क्वायर किलोमीटर। ये लैंड यूज पैटर्न है, कितने टाइप से लैंड यूज करते हैं उस तरह का है ये। नेट एरिया सोन जो है कितना है आपका, ये देख सकते हैं आप 56.39 परसेंट। बाकी एक बार डेटा देख लीजिएगा, एक बार मैंने यहाँ पे दे दिया है। एल्टीट्यूड कवर का मतलब है कि सारे जितने फॉरेस्ट है बिहार में जीरो से 500 मीटर में ही है ये, ठीक है। और ये वेटलैंड एरिया बिहार का कितना है, पॉइंट सिक्स थ्री परसेंट है टोटल, ये देख सकते हैं आप। परसेंटेज वेटलैंड एरिया ये जो है रिकॉर्डेड फॉरेस्ट के जो अंदर है। ये एक आध और फैक्ट दिए हुए हैं, ट्री की स्पीसीज एक सौ तेरह है, श्रब की बयालीस है, हर्ब की बावन है, और ये कुछ जो है शेनॉन विनर वीनर इंडेक्स है, ये ट्री श्रब और हर्ब स्पीसीज का। ये भी पूछ सकते हैं शेनॉन वीनर किससे रिलेटेड है, तो ध्यान रखिएगा, चार टाइप के हैं ये। फायर प्रॉन जो फॉरेस्ट एरिया है बिहार में वो आपका देख लीजिए, सबसे ज्यादा जो ये एक्सट्रीमली फायर प्रॉन तो बिल्कुल नहीं है, वेरी हाईली जो है फायर प्रॉन यानी कि आग लगने की संभावना वाला वो है सात प्रतिशत।
हाईली फायर प्रोन है सत्रह प्रतिशत है और मॉडरेटली वाला है ट्वेंटी टू परसेंट, ठीक है। ये है, ये टोटल आप देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा जो है अगला वो एक्सपेक्टेड कहाँ पे है, मतलब फायर प्रोन, तो ये सबसे ज़्यादा जो है कहाँ पे संभावना है, इस जगह, इधर वाले एरिया में, ये वाले एरिया, ये वाले में, ठीक है, यही दिया हुआ है। इसी के साथ ही खत्म होता है। ये वाला टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन रखिएगा, सब यहीं पे बताया जाएगा। DAY WISE सीरीज चल रही है BPSC 66 के लिए, मेंस जो होने वाला है उसके लिए, बिहार एसआई के लिए। ऑल द बेस्ट है, जय हिंद।